परसेंटेज के पार्ट 3 को सौल करते हैं पैन पीपर लेकर के बैठना और इससे पहले वाले यदि दो वीडियो आपने नहीं देखे तो आप उनको भी चैनल के प्लिलिस में जाकर देख सकते हैं इस्टेमेटिक तरीके से अगर आप वीडियो को देखेंगे तो आपको ज्यादा कॉंसेप्ट आपके के लिए रोंगे और आपको ज्यादा समझ में आएगा जैसे कि प्रेक्टिसेशन है तो आपको पैन पीपर लेकर करके बैठना है और पहले खुद से कुशन को ट्राय करन लेकर के उसके व्याइमें 25 परसेंट की ब्रद्द्धी होती है और बचत में 30 परसेंट के व्रद्धी होती है तो उसकी आएमें कि कितनी होगी यह हमें हुगा चैना होगा अब देखें वह क्या कर दिए 28% बचाते है मतलब अगर हम इसको चार से काटुंगा तो चार से 28 और चार से 25 यानिका 28 परसेंट का जो फ्रेक्शन वेलियो है वो साथ बटे 25 है यानिका मान लेजिए उसकी आए अगर 25 है तो वो क्या करती है तो वियाई कितना करती है वो 18 रूपय का वियाई करती है कौन राधा अब देखे बोला गया कि उसके वियाई यानिका टोटल अगर उसके वियाई में 25 परसेंट की विरद्धी हो जाती है तो हम क्या करेंगे इसका यहां पर हम जीरो बढ़ा लेते हैं अपने पास से क्योंकि देखिए इससे क्या होगा कैल्कुलेशन करना आसान हो जाएगा तो ह 0 से 0 Cheese 25 रट होता है 200 साफिर हासिर 20 और 25 25 और 25 यानि चार्टियराव में विरद्धी हो गई कि साथ साथ उसकी सेविंग में 30 की इसका मदल्ब इसका जो 30 परसेंट किना यह जाएगा यहां पर देखिए का तो निकाला था, यानि कि 25% का increase हुआ था और उसकी saving में हुए आए 30% का, तो सात्या 21, यानि कि 210 का increase इसमें हो गया, total increase उसकी क्या है, I में कितना हुआ है, यह हमसे पूछा गया है, तो देखें, इन दोनों में कितने का increase हुआ, व्याए में तो 4500 का, और उसकी बच्चत में भी increase हुआ है, 210 का, तो इन दोनों का increase हुआ है, तो व्याए में कितना का increase हुआ है, दोनों को हम add कर दें, क्योंकि आए बराबर क्या होता है, total व्याए और saving, तो यहाँ पर increase होगा, 0, 5, 6, 6, यानिके 666 का, उसकी I में क्या होगा, increase होगा, यानिके जो I बढ़ेगी, वो 666 बढ़ेगी, तो देखे, 25 सो पर उसकी I में व्रेंद होगी है, 666 की, परसेंट में कितनी हुए है, यह हम से पूछा गया था, तो हम देखे जीरो से जीरो काट देंगे यहां पर यह जीरो से जीरो कैंसल और यहां जाएगा देखे पांच से इसको काट ले दर्च हो चलिए यह पहले हम पांच से काट लेंगे इसको तो देखे यहां जाएगा यह पांच एक बचे का पांच तिया पंदरा और यहां हुआ है वह हुआ है 26.4 परसेंट का यह हो जाएगा option C हमारा इस कुश्चन का राइट आंसर क्योंकि देखे एक वीडियो में 15 कुश्चन सौल करते हैं तो यह पर देखे 32 नंबर है यहां पर एक लेखागार ने क्या किया एक संक्या को 9 बटे 2 के बजाए 2 बटे 9 से गुणा कर दी यानिकि उसको 9 बटे 2 से गुणा करना था लेकिन उनने जो क्या किया उसमें गुणा क क्या कर दी तो आकर लिए नकी जहिए या पर आप कर देंगे तो हुज आयों आप देखे ऎकिए 11 preserv fold यहां जागा दो हम्यार सैथे इस पर तो कितनी कि तुरू है किरते है कितने के वह मताना है तो हमीं बताना यहां लगा देंग हम 81 पर 77 पर परसेंट के लिए लगा देंग हम गुड़ा में 100 क्योंकि देखिए जो सही वैल्यू एक्चुल वैल्यू आनी चाहिए थी 81 लेकिन आया है सिर्फ फोर कितने की तुरूट याई 77 की तुरूट याई किसके ओपर आई है वो 81 के ओपर परसेंट पर कोई कटने वाला नहीं है तो हम क्या करेंगे दो बार काट लेदें इसको एक बार फिर से काट लेगा हम 97 63 को सॉल कर सकते हैं इस संख्या का 30 परसेंट से पंद्रा कम है तो वह संख्या कितनी होगी यह इस से कितना कम है 30 परसेंट कितनी होगी हमें निकालना है सो की इंपरंट कि 75 इंप चाहले नंबर में अंतर कितने का तो 15 का नंबर में अंतर है यानिके तेल्स परसेंट की जो वैल इन फरसेंट की जो PANDोर है तो यहां से 100% की वैल्यटी मिली कितनी फालगी कर जाएगी यह जो पाल यह हैं कि यह DTNB9% बेगी एक इसान बराबर यानिक न bet để 10 है यहां से बोला जाएगी तो B क्या है वो 20 का B % कितना होगा तो यहां से अगर हम इनका ratio निकाले पलट के जाएगे धर गुणा में आ जाएगे 10 B A और B का अगर हम ratio निकालेंगे तो कितना जाएगा 1 यहां पर आ जाएगा 1 यहां जाएगा 10 ratio 1 तो B कितना है यहां पर एक है और A कितना है यहां पर 10 है तो बोला जाएगी B 20 का B % B % मतलब 1% तो इसका 1% कितना जाएगा 1 upon 100 तो बीस पंजे 100 यानिके एक बटे 5 यह कितना होगा कि इसका अब option देगी हमें दिया गया है कि यहां पर देखी A का 5% है A का 3% है A का 2% या फिर A का 4% है तो A कितना है 10 है तो देखी A का यह कितने % है भाल लेते हैं X % है percent के लिए लगा देखी Bटे में 100 बराबर 105 यह कितना है इसके तो 0 से 0 के अंचल 5 से सको काटेगा 5 दूनाम पर जाए और यह बटे वाला 2 बराबर कि इस तरफ चलाए कि दो परसेंट तो एका कितना है ये दो परसेंट है और चार के नुपात में ये पहली संख्या का 60% 144 है तो दूसरी संख्या का 30% कितना होगा फुड़ोसरी एक राख्येर такие अगसा है और दूसरी चार आख्या nya दो संख्या में दूसरी संख्या का निकर इसका sas VII यह नेकर इसका और इसका इसका सॉMore मैं और और नीचे वाली का अ है कि किर दिम आ यह यहाँ और से चाल तो दूसरी संक्य है यानि कि इसका 30% कि इतना होगा बस यह एक्वेशन हमें लिखनी दीतनी तो हम काटा कूटी कर लेंगा और आ जाएगा तो देखिए यहां परसेंट से काट लेते चलिए तो यह जागा तीन चोग बारा यहां जागा यह दो तीन अट्टे चोबिस तो यहां जागा देखिए अड़ताली धुना में तो यह एक्स की वैल्यू आजाएगी वह कितनी आजाएगी 96 तो उम्मीद करता हो यह इतनी कैलकुलेशन तो आपको समझ जा रह तो ऐसे नहीं करना इसको हम डिरेक्ली कॉल करेंगा परसेंट का साइन लगा तो परसेंट से परसेंट के एंसल हो जागा तो उसको लिखने की कोई जरूत है नहीं तो यहां पर पुछा गया था कि दूसरी संग्या का 30 परसेंट कितना हुआ तो 96 होगा तो देखिए सी ओप अब देखिए इसका 30 परसेंट क्या हो गया तो अच्छे फ़लो का परसेंट कितना है यह हमें बताना है अब देखिए तो इसको लिखना नहीं इसको लिखेंगे क्यों आसान सी कैल कुलेशन है और देखिए 400 का यहां पर निकालना हमने देखी बोला गया कि 18% के लिए सड़े हुए है अगर 18% सड़े हुए है तो 82% क्या है अच्छे है तो इसका 82% हम निकाल लेंगे यहां जा गई चार दुन में 8 तो 48 जा गई 32 तो 328 क्या होगा के लिए अच्छे होंगे 400 में से तो टोटल फ्रेश क पर फ्रेश हो जाएंगे तो 82% हमने देखी इतना लिखना नहीं इसको ऐसे देखी चार दुना में 8 आजा गया और यहां जागा आठ चोग 32 तो देखिए वापस से यह 3.23 मिला तो हम गरेक लिए बिना पैंच चलाए इतनी क्यालकुलेशन करेंगे अब टोटल है कितने दि में संत्रे और केले दोनों फ्रेश होंगे तो काई दिखी हो जाएगा हमारा ऑप्सनी दोहत्तर दसंबलो 8% फ्रेश फ्रूट है इन दोनों में पूछता कि अधरा कितने होंगे तो 100 में से इसको माइनस करते हैं क्योंकि अपना आप में 100% होती है किसी स्कूल में लड़की ओ लड़को की संख्या का अनुपात 8 अनुपात साथ है तो देखे गल्स है और स्कूल में को हमें बॉइस है अनुपात कितना दिया हो वह मैं 8 अनुपात ताथ यहां पर दिया हुआ है यह लड़की ओ लड़कों की संख्य में प्रतिशत व्रद्धी क्रेम से 10 परसेंट टवटी परसेंट तो देखे रेशो यहां पर दिये गया और प्रतिशत हमें निकालना तो अपने हिसाब समिंद में एक जिरो बढ़ा ले गए रेशो में आप अपने हिसाफ से क plugging सकते हैं इसमें रिवायड लगा सकते हैं अब 10% निकालना आसान है यानि कि क्या हो रही है ouais इतना मन में देखते तो हम निकालेंगे कि इसका ten percent के इतना वहांproduct 80ц तो यहां जाए एक सुदस की वैल्यू अठासी जब इसमें 10% की व्रद्धी हो जाएगी तो यह हो जाएगा अठासी और इसमें 20% की व्रद्धी होगी तो या निकाल लें हम इसका देगे 14 चंग जो रहासी तो यह हो जाएगी 24 जब इसमें 20% की व्रद्धी होगी या आफिर आप ऐसे भी रेख सकता है कि 10% साथ तो 20% कितना होगा 14 70 में 14 जाम इतना 54 काट लेदा हम इसको देगे 4 से 4 से इसको काट रहें 22 चोग और यहां जागा 21 चोग इनका नया अनुपात होगा तो यहीं पूछ अदम चाहिए कि नया अनुपात कितना होगा 22 अनुपात 21 क्या होगा इन स्कूल में लड़कियों और लड़कों का अनुपात होगा को स्वयं की 80% संख्या होगा यह में बताना है तो इसमें से इसमें 85 घटाएंगे यह 25 जो है ये 25 परसेंट का माने क्योंकि दीए संख्या में तो हम ने 25 कमी किया है लेकिन वह संख्या 100 पर संट होती है अपने आप में अब कहले την 80% यह नविए इने हैं पहले संख्या वह 100 परसेंट थी अब यह 1 97 कमी का ay Vladimir इतना का नंति चार बटे पांच पूछा गया, चार बटे 5, पांच कितना होगा, देखें, बीस पंजे होता है, सो, तो सो से सो कैंसल, चार सम इसमें गुणा कर देंगे, यह हो जाएगा, चार पंजे बीस का जीरो, हाजल दो, चार पंजे बीस अरो बाइस, जो उस संख्या हो जाएगी, व को इसको पूरा, अगर आप सोघंगे, बेसिक से तो ऐसे करेंगे, एक्समान के सौगर सकते है, या फिर आप सौगर जो खेंगे, तो देखें, एक्समान की निकालने घाँए बीस Northern हो एधाल तो यह 15 पांच का माइनर म known वह को संख्य कितने होगी राद से निकाल लेंगे चार बट्टे 5 कितना होगा यह हम निकालेंगा पांच 25 25 25 25 25 चार की मुल्टिप्लाइब करेंगा तो इतना लंबा में करना ही क्यों है तो कर इस तरीके से हम आइसे सॉल करेंगा यहां जो दिया हुआ है है वही देखेंगा जो पूछा गया वह देखेंगा इसका मतलब 20 परसेंट गटी है प्रिवार को चीनी के व्योग में कितने प्रिदिशत की कमी करने चाहिए था कि उसका व्याय ना बढ़े तो देखेंगे प्राइज है प्राइज मान लेजिए पहले सो था अभी 33 परसेंट बढ़ करके होगी एक सो तैजिस तो उसका उपभोग है यानिके उसका जो कंजमसन है जब भी व्याय समान होता है त परसेंट में कितनी करने होगी यह हम से पूछा गया तो देखेंगे यहां पर लिखा हुआ यह 133 बटन उपर है एक सो तैजिस जो का होता है 132 तो यह मान लिजा आप 133 ना करके 132 है तो यह इससे कितनी बार कटेगा चार बार और चार से सो को काटेगा 25 बार तो 25 होगी वह 24.8% की कमी करनी होगी कुशन हमर 40 यहां पर अमन अपनी आए का 74% खर्च कर देता है 74% अगर वह खर्च कर दिया इसका मतलब क्या है यहां पर दो से हम इसको काटेंगे दो तिया छे और दो सत्य चोदा से हैं तिस बटे में आ जाएगा यहां 50 तो दिखें आए ब तो देखें यहां पर बोला एकि जदी यहां पर बोला एकिए उसके व्याए 20% से बढ़ जाए और बिचत 25% से तो मालने दे उसकी आय तो देगे 50 है और उसका खर्च कितना हो जागा बोला यह 54 परसेंट अगर वो खर्च करता है तो बचाता कितना है बचाता है वो तेहरा अब परसेंट में निकालने के लिए हम अपने पास से इसमें एक जीरो और एड़ कर देंगे तो कि रेश्यों में हम गुणा भाग कर सकते हैं 30 परसेंट उसके व्याय में व्रध्य होगी तो इसका 30 परसेंट अब हम निकालना है कितना हो जाना 3 से मल्टिप्लाइ कर देंगे तो यही चीज हमने करिया है इसको लिखना मन में ही जौल कर लेंगे अब देगे बचत में क्या हुआ हुआ 25 परसेंट की व्रध्य होगी 25 परसेंट का मतलब क्या होता है एक बच्टे चार चार से में इसमें डिवाइड लगा देंगे तो कितना जाग यहां पर यह चार तिया बारह यहां चार दुना में तो बच्छत की क्या होगे उसकी बच्छत में व्रध्य होगी तो उसके आए इनकम में कितने की विरद्ध हुई है देखिए और क्या होता है यह प्लस के बचात तो दोनों का कर देंगे तो कितना जाए पांच दो और एक आजा आगा तीन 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 देख चार और एक यानि कि कुल 143.5 की क्या होगा उसके आये विरद्ध होगी पहले उसकी आये थी 8.7% की क्या होगी उसकी आये में व्रेद्ध होगी option B होगा इस question का right answer इसके जैसा ही question इस वीडियो में हमने पहला करा है तो पहला question और यह question दोनों same concept पर आधारित है तो इसमें इसका जो answer आजागा वो 28.7% आजागा उसकी आये में व्रेद्ध होगी वो option B 17.8% की होगी त अगला question पर बढ़ते हैं यह दी किसी संख्या के 3 बटे 4 का 80% 63 है तो वह संख्या कितनी होगी क्या करना है माल ने देखो संख्या x है इसका 3 बटे 4 का 80% 80% मतलम 4 बटे 5 परावर कितना है 63 है 4 से 4 खता हम 3 से इसको काट देगा हम 3 जनों में 3 इस पंजी होता 105 तो वो संख्य यहां पर देखिए x का 25% x plus 60 30% से 40 कम है x minus के 40 35% 120 से कितने percent अधिक होगा यह हमें बताना है यह इनका अंतर दे दिया हमें 40 का तो देखिए x plus के 60 इसका 35% 30% मतलब 3 बटे 10 minus क्योंकि इनका अंतर में दिया हुआ है 40 x का 25% 25% मतलब 1 बटे 4 इन दोनों का अंतर है यहां पर 40 का तो यहां से हम क्या गरेंगे x की value निकालेंगे x कितना है यहां से देखिए x value जब हम निकालेंगे तो दोनों का हम क्या करेंगे LCM ले लेंगे इसको काटनके हम दो बार जाएगा और 3 यहां पर यहां पर यह दिया हुआ है और 6 x कि चैसे 36, क्योंकि हम ने 10 से काटनके जाएगा दो बार 2 से multiply हम इसमें करेंगे तो यहां पर यह 3 भी दिया हुआ है तो 3 से ही when we have been कर दी तो पूरी हमने चैसे मिल्टिप्लाइच में कर दी है तो यहां जागा लेगे चार से मिस को काट कर के 20 को चार पंज बीस तो मैंने जागा यह पांच एकस प्लस का है फांच एकस मैंनेस का तो यह मिंगुए चार बचा बचा तो चार चार सो मान हें कितना 440 में हमerek मनें से 414 माैनिस करेंगे तो घार जाएगा चार निकालेगे 35 यानििंक आपर 240 आजाएगा कि 140 कि यहां पर यह दिया हुआ है 400 और इसका निकालना हमने 35% हम क्या करेंगे 200 का निकाल लेंगे 70% क्योंकि बात यह कि है हम इसको ऐसे लिख सकते हैं 400 को 200 गुड़ा में 2 तो इस 2 की से कितना अधिक है तो देखें यह 120 से कितना अधिक है 20 अधिक है किस पर 120 पर पर प्रतिशचत में कितना निकालने जीरो-जीरो खतम और यहां जागा है एक बटे स्य का मतलब होता है 16 1223% क्या होगा यह 120 होगा ओप्षन सी होगा इस कुशन का राइट आंसर तो देखें थोड कि एक संख्या पी में 99% का पी परसेंट जोड़ने पर प्राप्तमान जियसा बोला गया वैसे लिखते जाना कोई संख्या पी है हिसमें 995 के लिए लगा देगा मुणा में 100 जोड़ा गया उसके बाद एक 99 रेंगे 99 % के योग के बराबर वग्या विए तो इसमें निन्न बे रिए पर चैंश को निक तुब के बराबर है तो यहां से सबसे पहले निकाल यह इतना ओगा यह लिखा हुआ है तो हमें चैनल रिखाँ तो इस तरुन और झेल जोताँ कि लिखेए गलाफ लौन कि सब्सक्राइब करें तो इसमें लिखताँ पर लिखें यह यह 9 इसमें 100 से multiply करें गए और पिलस के यहां पर आ जाए गए 99 पी के और बट्टे में हिए यहां पर आ जाए गए 100 के यह यहां पर अगर आप इसकी यहां पर देक़ें तो यहां पर Seite गया इसको बराबर करे इस तरिक ले जाने की मैनस का की माइनस इसको पो दो इधर बचलेगा सिर्फ और यह बराबर किससे होगा नाइन डबल जीरो पे जिरो से जीरो कैंसिल हो जाएका तो पी का जो माना जाएका वो कितना आजाएका 99 अब यहां पर यह दिया गया एक्विशन हमें पी प्लस के 51 यह निकालना है यानिकर देखें 28 मि इसका में निकालना एक सौंपचास न हमinc oluşsz toda परसेंट जाये गाए कि य आ Okay हुआ झालना है तो गा जालना है किए जाए जान दो चोइट दूचभ आरा और सब्सक्राइब नहीं करना इतना करते हैं कि आंसर जो आएगा हमारा कितना चार या फिर आप इसको पूरा भी सौल कर सकते हैं इसको तीन से गुणा करके बातर जूनाइज में देखें तीन चोग बारा यह चार यह तीन चोग बारा का दो आ जाएगा हासिल यहां पर एक लगए हो देखें तो देखें चोग पूरा कुष्छन को हम सौल करेंगे तो ऐसे शौल करेंगे बाकि पूरा सौल नहीं करना इक हैं एक में चार दिया हुआ था तो हम एक देखकर करके सांसर टिक करके आगे बढ़ जाएंगे लास्ट कुछिए ने देखिए इस वीडियो का रमेश ने शुरेश की तुलना में 30% अधिक निवीश किया एक तो रमेश है यहां एक शुरेश है और एक यहां अरून है तीन वेक्ति यहां पर दिये गए हैं तो रमेश ने क्या क्या अगर इसने 10 किया होगा तो इसने 13 किया होगा क्यों कि देखिए 30% का मतलब होता है यहां पर इस परसेंट की तुलना में 30% कम निवेश किया 20% का मतलब होता है आपर दो बटे 5 इसने क्या गया अरून की तुलने में 40% कम निवेश किया अगर अरून ने यहां पर 5 किया होगा तो इसने 2 कम 3 किया होगा इनों का रेशियों यहां से हम निकाल लेंगे तो यहां देखें जो खाली जब मैं उसको बढ़ा देंगे हम यहां कि इन दोनों की अंतर अफूल करना करना नहीं है वहाँ आनसर हमारा 9 का मल्टिपल यहां आईगा तो की होगा पूरा ओप्सटी होगा राइप और भी solve कर लेता हम 50 जो है वो 8000 के बराबर है तो पांसे इसको काटेगा हम यह हो जागा 165 जैसे 160 गुणा में 9 करते हम 169 कितने होते है 144 और यह 0 तो 1440 आंसर आजाएगा हमारा देखी 9 का multiply आएगा answer हमारा यह concept होते है जैसे unit is it है इसके लावा divisibility है तो कुशन को solve करते समय हमें option पर भी नजर मालनी है कि कौन से option से हम solve करके बिना solve के पूरा question को आगे भड़ सकते है तो answer हमारा बिना solve करें भी answer एक ही option में दिया हुआ है नौका multiple जो की 1440 है तो यह answer हमारा हो जाएगा last question है इस वीडियो का देखी अच्छा question है और बहुत ही short तरीके से हम इसको solve करेंगे short तरीका वैसे कुछ नहीं होता तब basic ही होता है बागे concept है आपके clear है न तो आपको बड़ा तरीका भी short ही लगने लगेगा तो यहां देखे एक cricket team है उसमें क्या किया गया एक cricket team है दो सो पच्छिस मैचों में 80% मैं जीतना चाहती है वो team अब पहले से खेले जा चुके 120 मैचों में सफल तदर 70% है total देखे उसको जीतना है 80% सभी मैचों मैं 80% मैं जीतना है उसको मैच खेले कितने जा चुके है 120 तो बचे कितने है अब बचे कितने है 125 मैं से 120 को माइनस करेंगे 105 105 मैं अभी भी बचे हुए है तो हम क्या करें इंका ratio काट लेंगे तोटा बनाने के लिए हम अपने हिसाप स कर सकते हैं 5 से हमने इसमें डिवाइड लगाया 24 फंजे 120 और यहां जागा 21 फंजे 105 तो यहां जागा यह 21 अब देखिए जो मैच खेले जा चुके है 24 यानि के टोटल 45 मैच मान लिए आप तो क्योंकि हमने बना दिया 125 में भी हम 5 से डिवाइड लगा देंगे तो 45 मैच मान अब देखिए जो 120 मैच खेले जा चुके उसमें से 70 परसेंट मैच तो उन्हें जीत लिए इसमें से 70 परसेंट मैच वो जीच चुके हैं अब इसमें वो कितने मैच जीते यानि कितने परसेंट मैच वो जीते ताकि overall 80% की हमारा target पूरा हो जाए तो 6 मैचों में उसमें की चाहिए तो देखिए तफल तगर 80% की होनी चाहिए लेकिन यहां पर यह 10% कम है तो इसकी भरपाई 10% के कौन करेगा यह 24 करेंगे 24 गोड़ा मेंदाश कितना हो जागा यहां पर यह तो देखिए यहां पर हम क्या करेंगा deviation method का भी यूज करेंगा deviation method ही हम यहां पर यूज क यहां पर 10% की कमी है वो पूरा कौन करेगा यह 24 गोड़ा में 10 240 कहां पर पूरी होगी 21 में इसमें तो यहां पर 21 हम इसमें डिवाइड लगा देंगा तो 80 पिलस के यहां जागए 240 बटे में 21 तो यही हो जाएगा हमारा आंसर इसका पूरा जाम देखिए इसको solve करेंगा 80% कि अधर में इसको तीन सार्थ यहां जाए करेंगे 9 anch 2015 तो यहां जागे देखिए 80 91 डहीं है हाँ जा जाएगा 3 परसेंट वह जाएगा हमारा आंसर इसका तो यह दिया हुआ हूआ है में यह लिखा हुआ देगे 91 सही यहां तीन बट्टे साथ यह परसेंट तो यह हो जाएगा हमारा इस कुशन का राइट आसर यानि कि जो बचे हुए से मैच है ना यहां पर उनके उनको गर 80% का टार्गेट पूरा करना है तो जो बचे हुए से मैच है उनके 91 सही तीन बट्टे साथ परसेंट की दर से उनको मैच जीतने हों गई यह लक्षे उनको हासिल करने के लिए बहुत जल्दी हम इस कुशन को सौल कर लें और बिना कैलकुलेशन के यह समझाने में मुझे समय लगा बागे आप जब इसको समझ के सौल करेंगे तो अब इसको लगबं 12 से 13 सेकेंड में आंसर टिक करके आगे